है दोस्तों नमस्कार कैसे अफ्लोग तो देखिए आज की वीडियो में आपको बताएंगे अंग्रेजी बरन माला जिसे इंगलिस अल्फाबेट काते हैं इसमें कई टाइप का क्वेस्टन होता है तो इसमें टाइप फर्स्ट में कैसा क्वेस्टन पुछता है यह हम आपको इसमें कवर करेंगे और एकदम सटिक समझाएंगे ठीक है तो देखिए यह दिया है कि अंग्रेजी बरन माला के बाये से बराहवें अक्षर के दाई और आठवा अक्षर कौन सा होगा तो देखिए इसको पहले हम आपको समझाने के लिए यहाँ पे एबी-सीड लिख लेत अग्रेजी बरन माला में बाये से देखिए शुरुवाती अगर बाये से करेंगे ना तो देखिए इधर से जाएंगे तो इधर बाये हो जाएगा और इधर से आएंगे तो दाएं हो जाएगा ठीक यह दाएं हो जाएगा यह बाये हो जाएगा लेकिन अगर कहीं रुकने के बाद फिर दाएं बाये करेगा तो उल्टे हो जाएगा मतलब कहेगा कि इधर आने के बाद फिर बाये फिर बाएं से आने के बाद मतलब यहां रूख करके फिर बाएं जाएगा तो इधर जाएगा इधर आएगा बाएं आएगा ठीक और लेकिन बाएं से कहेगा तो बाएं इधर से जाएगा और दाहीं इधर से आएगा लेकिन रुकने के बाद फिर उल्टे हो जाता है गया है समझेगे बात को तो देखे यह कर रहा है कि अंग्रेजी बॉन माला में बाएं से बराहवा अक्षर देखें के होता है एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, नो, दो, दो, 12 बारह अक्षर हो गया, एल हो गया ठीक लेकिन कर रहे हैं बरहुए अक्षर के दाई और अठवा अक्षर कौन सा होगा तो बरहुए अक्षर के दाई और ठीक तो इधर अगर करेंगे तो बाई हो जाएगा इधर करेंगे तो दाई हो जाएगा ठीक तो इसके दाई और ठीक है अगर यहां पर इफ़ खाड़ा ओंगे यहां पर ऐसे मूह करके to आपका दाहिने इधर वह जाएगा और रिखने के बाद से उल्टे हो जता है और सुरू में सिधर आता है तो 3 चलेंगे द्याइस कई अगर तो कॉन मेरा अठाव अक्षर repeat इसी परकें दूसरा सवाल देखिया meny when अग्रेजी 와 माना में जी अक्षर के बाइं तीसरे अक्षर के दाई और पंदर हमां अक्षर कौन सा हो गए देखिए कर रहे हैं कि जे अक्षर के बाएं तो देखिए जे अक्षर के बाएं तीसरे अक्षर ठीक तो इसके बाएं तीसरा अक्षर तो एक, दो, तीन तीसरा अक्षर यह जी हो गए तो करें तीसरे अक्षर के दाई और पंद्रहवा अक्षर फिर यहां से दाई कर रहा है तो फिर यह दाई ही ने कर रहा है तो इधर जाएंगे दोखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नो, दस, 11, 12, 13, 14, 15 पंद्रहवा अक्षर के हो जाएगा, भी हो जाएगा, ठीक है, तो पंद्रहवा अक्षर भी हो जाएगा, कह रहा है कि अंग्रेजी बर्ण मालक है, जे अक्षर के बाएं तीसरे कर दिये, उसके बाद से कहा दिया कि दाई और, फिर तीसरे अक्षर के दाई और पंद्रहवा अग्छर तो क्या आया भी आया ठीक है वो उसमें देखे लिए भी आया अगला है देखिए क्वेश्चन की अंग्रेजी बर्ण मलक बेप्रीत करम में लिखा गया और परतेक दूसरे अक्षर को उससे हटा दिया गया तो कौन सा अक्षर सेस बस्चे अक्षरों के मध्य होगा तो हम आपको यहां से इसको दाएंबायवाला अलग से एक पर बता देते हैं देखिए A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z य, Z, Y, Z हो गया, तो शुरू में तो लिखेगे तो सीधा में जब लिखेएंगे तक इधर से जाएंगे तो ये बायवाला लेकिन अगर उल्टा कहेगा तो ये एधर जब आजायगा, जेड इधर आजाएगा तो क्या हो बिखने पर पर इक दूसरे चैनी इधर से फट्टzug डको रिगत जोड़ाने को आप देडियागी यह अहता से मुछ इस को खीर सिछ इन्यवार्ट इसको मुछ तो कर रहे हैं कि सिस बच्चे अक्षरों के मध्य अक्षर कौन सा होगा तो देखिए एक दो मतलब कि 26 में से 13 क्वाटा दिया तो कितना बचा 13 बचा टोटल 26 होता है न तेरा बचा 13 में तो इधर से सातवा और उधर सातवा देखिए एक दो तीन चार पार पांच छे सात गर पांच शे शे लिए उसके बाद से देखिए जेड के बाद से एक दो 3, 4, 5, 6, 7, 7 वा गया तेरा अक्षर में तो 6 धरस हो गया, 6 धरस तो बीच में N हो जाए तो यह N सही हो जाए ठीक है तो समझ गए होगे यह सवाल, कभी भी ऐसा सवाल करने के लिए अगर अपने असानी के लिए A-B-C-T जरूर लिख लिए ठीक है यह परिक्षा में जाने से जम्मत भी श्टार्ट होता है तो उससे पहले ही A-B-C-T लिख लिए क्योंकि इसमें से एक नाएक सवाल जरूर आता है ठीक है दोस्तों फिर मिलेंगा एक वीडियो में तब तक लिए हमारे वीडियो को लाइक करने शेर करने और सब्सक्राइब करने ना भूना चैनल को तो अब दोस्तों